तो पुकारें कि बस गुरुदेव मुझे आपके चरणों की भक्ति चाहिए, मुझे आपके चरणों में प्रीति चाहिए, ऐसी सद्बुद्धि दें गुरुदेव कि बस मैं ऐसे ही कर्म करूं कि आपकी दृष्टि में भा जाऊं। बस गुरुदेव के दिल में मेरे लिए थोड़ी जगह हो जाए, बस अंतिम सांस तक ये प्रेम का रिश्ता निभ जाए बस। तो दुनिया में सब चीजें कर्म से मिलती है, प्रेम कर्म से नहीं मिलता है। आराधना कर्म से नहीं मिलती, आस्था कर्म से नहीं मिलती, सदगुरु का सानिध्य कर्म से नहीं मिलता है। ये हमने कोई कर्म किया और उसके बदले में हमको मिला है, नहीं नहीं, ये भगवान की कृपा से मिल गया है। उन्होंने चाहा है ईश्वर ने कि ये सब मुक्त हो जाएं, इसलिए हमको ऐसी जगह पे प्रेरणा देकर भेज दिया और ऐसा लाभ भी हमको मिल रहा है। धन के लिए, यश के लिए तो दौड़ धूप करनी पड़ेगी, आपाधापी करनी पड़ेगी। संसार में कुछ पाना हो तो श्रम ही मार्ग है, परंतु उनकी कृपा को पाना है, उनको पाना है तो विश्राम, उनकी दृष्टि में बहाना है तो विश्राम, शांति। गुरु नानक जी ने कहा, जे एक गुरु की सीख सुनी, अगर गुरु की एक सीख भी सुन ली, सुनने के बाद हम सत्संग के बाद थोड़ी देर शांत भी बैठ जाएं, जल्दी ऊपर जाने की न करें। वैसे भी ऊपर जाने की जल्दी मत करना। लोग सत्संग पूरा होता है ना तो भागते हैं कि पहले मैं ऊपर जाऊं। ऊपर क्यों जल्दी जाते हो, क्या जल्दी है? ऊपर जल्दी मत जाना, ठीक है? यहाँ रहना जरा, जल्दी नहीं है कोई। साधकों की जरूरत है देश को बहुत। जितने सात्विक पवित्र साधक होंगे उतना समाज में अच्छाई बढ़ेगी। सात्विक संग से सात्विक श्रद्धा बढ़ती है ना, तो सात्विक साधक ज़्यादा होंगे तो ऐसे सात्विक साधक भाई बहनों के संग से औरों को भी रंग लगेगा, उनका भी कल्याण होगा। तो जे एक गुरु की सीख सुनी, गुरु की सिखावन से ही नित्य प्राप्त की अनुभूति होती है, लेकिन गुरु की सिखावन सुनने के लिए भी अपने को रूपांतरित करना होगा। उसके लिए गुरु की ओर उन्मुख होना होगा। जैसे अर्जुन ने युद्ध के मैदान में सबको पीठ दे दी और भगवान के तरफ मुख करके बैठ गए, ऐसे यहाँ बैठे तो फिर यह न सोचना कि अब सत्संग पूरा होगा तो मैं जाके फ़ोन करूँगा कि हम अहमदाबाद पहुँच गए हैं, परसों निकलेंगे यहाँ से, टिकट रिजर्वेशन हो गई है या नहीं हुई है।
सबको पीठ देकर बैठे, बड़ा आनंद आएगा। मेरी बात नहीं हुई, मेरे को गुरुजी से मिलना नहीं हुआ, हम बहुत दूर से आए थे, हम लुधियाना से आए, हम अमृतसर से आए, हम फलानी जगह से आए, हमारी तो बात ही नहीं हो पाई। एक सज्जन कर्नाटक से आए थे मौन मंदिर में साधना करने सात दिन। रोज रात को, उन दिनों गुरुदेव बाहर कार्यक्रम में पधारे थे कहीं, तो उनको मन में होता था कि रात को सपने में तो गुरुदेव के दर्शन हो कम से कम। सोते सोते प्रार्थना करते हैं, गुरुदेव सपने में तो दर्शन देना, पर नहीं होते। दूसरी रात प्रार्थना करके सोते नहीं हुए। सातों दिन में एक बार भी रात को सपने में दर्शन नहीं हुए। तो उनको हुआ कि कैसे मेरे पाप हैं, स्वप्न में भी दर्शन नहीं हुए। जब अगले रविवार को निकले तो वरदादा को फेरे फिर के सत्संग पंडा हॉल में ऊपर आके बैठे संध्या के कार्यक्रम में। तो जैसे ही वो बैठे, दो पाँच मिनट भी नहीं बीती थी, गुरुदेव बाहर से पधारे और सीधा सत्संग हॉल में आए और उनके पास आकर खड़े हो गए और कहा कि क्यों मौन मंदिर में आनंद आया कि नहीं आया। तो कभी-कभी अपने भक्त का वियोग विरह बढ़ाकर उसके विकारों को, उसके पापों को नष्ट करने के लिए, जैसे अग्नि में कोई भी चीज़ डालो तो जल जाती है ना, ऐसे ही विरह अग्नि में, वियोग की अग्नि में भी पाप ताप विकार जल जाते हैं। गुरु का सानिध्य हो ठीक, पर गुरु का सानिध्य न हो, गुरु दूर हो, हमको प्रत्यक्ष रूप से दर्शन न हो रहे हो, तो वियोग को भी बड़ा सुंदर योग बनाया जा सकता है। तब तो उनकी याद में तड़प और बढ़ जाएगी और उस तड़प में सारे पाप ताप विकार जल जाएंगे। सानिध्य का लाभ मिले तो सानिध्य का लाभ उठाएं, और जब न मिले तो फिर उनकी स्मृति, उनके वचनों की स्मृति, उनकी दृष्टि की स्मृति, उनके पवित्र हास्य की स्मृति वो हमारे हृदय को भर देती है आश्वासन से और आंखों को भर देती है आंसुओं से। दुनिया में कोई रोए आदमी तो वो अशांत होता है, उसकी आंखों की रोशनी भी कमजोर हो जाती है, पर भक्ति भाव में आकर जो रोता है ना, उसकी आंखों की रोशनी कमजोर नहीं होती, बल्कि दिव्य दृष्टि होती है।
चश्मा हो तो भी उतर जाए। पुण्य बढ़ते हैं ना तो नाम जपत मंगल दिशि दसहूं, ये वचन कोई मिथ्या नहीं है, झूठा वचन नहीं है ये शास्त्र का। नाम जपो तो मंगल होता है दसों दिशाओं में, बिल्कुल पक्की बात है। उनको भले स्वप्ने में दर्शन नहीं हुए, पर सातवें दिन जब मौन मंदिर से बाहर आए तो सीधा गुरुदेव ने आकर यही कहा, क्यों मौन मंदिर में आनंद आया कि नहीं? तो बड़े गदगद हो गए कि अरे। तो जे एक गुरु की सीख सुनी, गुरु की एक सीख सुन ले, बड़ा भारी लाभ होता है। क्योंकि गुरु के वचन में फिर कहूं, मुख से नहीं, कंठ से नहीं, अंतर मंदिर से आते हैं। आप यहां बैठे रहते, क्यों बैठे हैं अभी? मुझे सुनने के लिए नहीं, अभी गुरुदेव आएंगे, अब भी आएंगे, अब भी आएंगे, उसलिए शांति से बैठे रहते हैं। और मैं बोलता रहता हूं, आप सुन लेते हैं, बाकी कोई मुझे सुनने के लिए नहीं आए। गुरुवाणी श्रवण करने सब साधक खूब तरसे, मुख मीठी मधुर गंगा सत शिष्य का शुभ कर दे। तो गुरु नानक देव जी कहते हैं, गुरु के पास एक सीख सुने पर मस्तिष्क से न सुने, हृदय से सुने, निर्णायक होकर न सुने, निष्ठावान होकर सुने। ये न सोचे कि ये ठीक कह रहे हैं कि गलत, नहीं नहीं, हम शिक्षक के पास नहीं आए, हम सदगुरुदेव के पास आए। शिक्षक के पास जाओ स्कूल में तो भले पूछो दो और दो चार क्यों, पांच क्यों नहीं, पर गुरु के पास आए तो शिव जी का वचन है, गुरु गीता जो पढ़ते होंगे उनको याद आ जाएगा। गुरुणाम सदसद्वापि यदुक्तम तन्न लंघयेत कुर्वन् आज्ञाम दिवारात्रो दासवन्नि वसेत गुरो। गुरु की बात सच्ची हो या झूठी, पर उसका कभी उल्लंघन मत करो। अब शिव जी का वचन है, गुरु की बात सच्ची हो या झूठी उसको काटो मत, तो क्या गुरु की बात झूठी हो सकती है क्या? बोलो, गुरु की बात झूठी होगी क्या? नहीं होगी। तो फिर शिव जी ने क्यों कहा गुरु की बात सच्ची हो या झूठी उसका उल्लंघन मत करो? गुरु जो कहते हैं जरूर उसमें कुछ कारण होता है, भले उस समय हमको समझ में नहीं आ रहा, हमको लग रहा हो कि नहीं नहीं नहीं, हम जो सोच रहे हैं वो ठीक है, पर उनको जो ठीक लग रहा है वही ठीक होता है।
अमरनाथ में जाते हैं लोग रक्षाबंधन वाली पूनम को, तो एक आश्रम के दो चार साधक जो साहित्य प्रचार की गाड़ी लेकर जाते हैं, उन्होंने टेलीफोन पे गुरुदेव से कहा, प्रार्थना की कि हम अमरनाथ जाएं गाड़ी लेकर, साहित्य का खूब प्रचार होगा, धार्मिक लोग बहुत आते हैं। बापूजी ने तुरंत कहा नहीं जाना। फिर थोड़े दिन बाद दो चार दिन गुरुदेव हम जाएं, बापू बोले नहीं जाना। फिर दो चार दिन हम जाएं, बोले कहा ना नहीं जाना, बस बार बार बात काटो मत। वो नहीं गए। बाद में पता चला कि वहाँ भयंकर तूफान भी आया था और आतंकवादियों द्वारा गोलीबार हुआ था। उन दिनों सौ लोग मारे गए थे आतंकवादियों की गोलियों से, बाकी तूफान में दबकर तो और भी कई मारे गए थे। तब मेरी बात हुई उनसे, मैंने कहा क्यों तुम तो बड़े नाच रहे थे कि मैं जाऊं मैं जाऊं, गए होते तो कहीं और चले गए होते, यहाँ आते ही नहीं, वहीं समाधि हो जाती बर्फ के नीचे ही। तो गुरु के पास निर्णायक होकर न सुने। कई लोग गुरु के पास आते हैं पर तैयार नहीं होते। तैयारी का मतलब कि अभी अपने पर तो भरोसा है पर गुरु पर भरोसा नहीं करते कि गुरु जो कह रहे हैं वही सही होगा, सोचते हैं कि क्या करें। तो ये श्रद्धा नहीं है पूरी, ये समर्पण नहीं है, पकड़ छोड़ी नहीं। गुरु के पास जाने का यही राज है कि अपने को छोड़ कर जाना, हार्दिक हृदय से सुनना, बौद्धिक होकर न सुनना, बुद्धिवादी होकर न सुनना, बुद्धिजीवी होकर न सुनना, हृदय से सुनना। गुरु नानक देव कहते हैं, जे जुग चारे आर जा होर दसुणी होए, नव खंड विची जानिए नाल चले सब कोई, चंगा नाम रखाई के जस कीरति जग लेई, जे तिस नदर न आवई तब बात न पूछे कोई। चारों युगों जितनी आयु हो किसी आदमी की, सतयुग चार लाख बत्तीस हजार साल का तो कलयुग, उससे दुगना द्वापर युग, तीन गुना त्रेता युग, चार गुना सतयुग, कितना हो गया अब गणित आप लगाओ। मेरा गणित वैसे भी कमजोर था पहले भी, कितने साल हो गए। जे जुग चारे आर जा, चारों युग की जितनी आयु है उतनी आयु किसी की हो, और दसों हो, उससे दस गुनी ज्यादा हो। चंगा नाम रखा है कि अपना नाम ऐसा कर दिया समाज में कि सब लोग वाह वाह करते हैं, जस खूब हो गया, कीर्ति खूब हो गई, जस कीर्ति जग ले।
नवखंड विची जानिए, एक अहमदाबाद में नहीं, एक गुजरात में नहीं, एक पंजाब में नहीं, यूपी में नहीं, भारत में नहीं, अमेरिका में नहीं, नवखंड सब जगह नाम हो जाए कि वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, वाह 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 वाह। नवाखंड विच जानिए नाल चले सब कोई। फिर भी जे तिस नदर न आवई, फिर भी अगर हम गुरु की नज़र में नहीं जचे, उनकी दृष्टि को नहीं भाए, तो कुछ भी सार नहीं है। ततः किम ततः किम, जो शंकराचार्य जी ने कहा। तो संसार में कोई भी उपलब्धि हो जाए फिर भी काम नहीं होता जो इस इससे होता है। साधक कभी भी किसी भी हालत में निराश न हो। बस दो भिखारी थे, भिखारी आपस में बातें कर रहे थे। एक भिखारी बोला कि ये भी कोई जीवन है, रात को ठीक से सोने को नहीं मिलता, कहीं सोते तो पुलिस वाला डंडा मार के भगा देता है, ट्रेन में यात्रा नहीं कर सकते, टीटी जब चाहे जहां चाहे हमको उतार दे गाड़ी से, उतरो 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 भागो, अपमान सहना पड़ता है। रोटी कभी मिली न मिली, मिली तो रूखी सूखी और झूठी लोगों की। कैसा ये भी कोई जीवन है हमारा? न पैसे हैं, न घर है, न कंबल है, न कुछ है, कैसा हमारा जीवन है? तो दूसरे भिखारी ने कहा फिर ये काम छोड़ क्यों नहीं देते तुम? तो उसने कहा कि मैं ऐसे ही हार स्वीकार कर लूं। भिखारी बोलता है कि मैं हार स्वीकार क्यों कर लूं? अब एक भिखारी हार स्वीकार नहीं करता तो भक्त हम लोग क्यों हार स्वीकार करें? किस लिए हार स्वीकार करें? वो प्रेमी ही अधिकारी हैं जो इतने धीरजधारी हैं, चाहे कितना ही दुख आए तन जाए पर प्रण टल न सके। अपना प्रण न टले बस।